नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? तो मैं आपका स्वागत करती हूँ एक और नई शानदार वीडियो के साथ। तो आशा करती हूँ आप अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं गाजर की खीर, बहुत ही टेस्टी। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर 500 ग्राम यानी कि आधा किलो गाजर ले लिया और अब उनको छील लेंगे। छीलने के बाद ये मैंने एक अलग बाउल में रख ली हैं और ये आधा किलो देख लीजिए बिल्कुल अच्छी तरीके से छील ली हैं। उसके बाद अब हम इनको धो लेंगे बिल्कुल अच्छी तरीके से। बिल्कुल भी मिट्टी नहीं रहनी चाहिए वरना जो हमारी खीर बनेगी वो किरकिरी हो जाएगी। तो धो लेते हैं अब इनको। तो दोस्तों अब हमने ले लिया है कद्दूकस और गाजर को गाजर को कस देना है अच्छी तरीके से छोटे छोटे पीसेस में। और ये बिल्कुल कस दिया है हमने एक इतना 500 ग्राम, ठीक है, आधा किलो पूरा कस दिया है बहुत ही शानदार तरीके से। अब मैंने यहाँ पर एक भगोना ले लिया है और डेढ़ किलो दूध को गर्म होने के लिए रख दिया है। तो दूध को गर्म होने देते हैं और दूध को स्लो फ्लेम पे ही गर्म करें। हम थोड़े ड्राई फ्रूट्स ले लेंगे। पहले मैंने आलमंड यानी कि बादाम लिए हैं। बादाम खाने से शक्ति मिलती है और वो हमारी जो खीर है वो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनेगी। और अब इनको अच्छी तरीके से धो लेते हैं ताकि बिल्कुल भी किरकिरापन ना रह जाए। और अब किशमिश ली हैं यानी कि ड्राई ग्रेप्स, इनको भी अच्छी तरीके से धो लेना है, बिल्कुल भी मिट्टी नहीं रहनी चाहिए। अब खीर में डालने के लिए थोड़ी सी ड्राई फ्रूट्स ले ली हैं, बादाम, आलमंड, किशमिश, ड्राई ग्रेप्स, मखाने, लोटस सीड्स और यहाँ काजू कैशियोस और ये हरी इलायची जिसको हम cardamom बोलते हैं, ये बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। अब कर लेते हैं गैस को ऑन और इधर मैंने कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई को गर्म होने देते हैं अच्छी तरीके से। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके साइड में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि नई से नई नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द आती रहे। अब मैंने यहाँ पर घी ले लिया है पचास ग्राम यानी तीन चम्मच और घी को होने देते हैं गरम। और इसके गरम होने के बाद अब इसमें डाल देंगे हम गाजर जो हमने पहले कस के साइड में रख दी थी। अब उन उनको उसी घी में डाल देना है और गाजर को पकने देना है अच्छी तरीके से।
और चलाते रहिए साथ साथ ताकि ये नीचे चिपक ना जाए। आप इसको तब तक पकाइए जब तक इसमें लाइट ब्राउन कलर ना आ जाए और पानी जब तक नहीं सोख जाता तब तक आराम आराम से पकाते रहिए। अब यहाँ पर आ चुका है ये लाइट ब्राउन कलर और अब हम इसको पाँच से सात मिनट के लिए ढककर रख देते हैं। अब हम दोबारा फ्लेम ऑन कर रहे हैं। अब हमें, अब इधर हमने पैन लिया है। पैन में हम, अब हम इसमें क्या मखाने और kaju भून लेंगे ताकि ये ड्राई हो जाए और अच्छी तरीके से पिस जाए। साथ में इलायची भी डाल लेंगे और अब हम इनको तल लेते हैं। आप स्लो फ्लेम पे रख के भी तल सकते हैं और उसको लगातार चलाते रहिए ताकि ये ज़्यादा ब्राउन ना हो जाए और या फिर जल ना जाए। अब हम इनको ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के लिए मैंने एक बड़ा मिक्स मिक्सर लिया है। अब हम कर लेते हैं इनको ग्राइंड। ग्राइंड करने के बाद ये देखो इनका ये पाउडर बन गया है। इत, बिल्कुल बारीक बारीक पिसा पिस गया है ये। अब हम इस पाउडर को एक प्लेट में साइड निकाल लेते हैं। साइड में निकाल लिया है और ये अब ये पूरा तरीके से बिल्कुल ड्राई हो गया इसका पानी और ये पक चुका है। अब हम इसमें वही गरम करा हुआ दूध डाल देंगे पूरा वन एंड हाफ यानी डेढ़ लीटर। अब अब इसको चलाएंगे ताकि ये लग ना जाए, आराम आराम से चलाते रहेंगे। और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा मीठा मीठा लगेगा। आपका जब मीठा खाने का मन करे आप तब खा सकते हैं, कम टाइम में और बहुत ही अच्छी रेसिपी। अब ये वह मखाने और kaju का पाउडर डाल दिया है ताकि ये रेसिपी और भी स्वादिष्ट बन जाए। धीरे धीरे करके वो पाउडर डालते रहेंगे और उसको आराम आराम से मिक्स करते रहेंगे।
और ये देखिए, ये बहुत ही ज़्यादा प्यारी और टेस्टी दिख रही है। अभी हमने बादाम को बारीक बारीक काट लिया है। अब हम उनको खीर में डाल देंगे। ड्राई फ्रूट से हमारी खीर जो है वो बहुत ही ज़्यादा हेल्थी और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनेगी। और इसको लो फ्लेम पे रखकर ही बनाएं, नहीं तो ये जल जाएगा और अच्छा नहीं बन पाएगा। स्लो फ्लेम पे आराम आराम से पकने दें और लगातार चलाते रहें।
और इसके बाद लगभग मैंने 50 ग्राम किशमिश इसमें ऐड कर दी है।
अभी अच्छी तरीके से पक चुका है। अब मैं इसमें 200 ग्राम चीनी डाल रही हूँ। ताकि अच्छी तरीके से मीठा हो जाए। अब अपने स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं।
तो अब ये बन के तैयार है, बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस।
अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन भी दबा देना और लाइक बटन को प्रेस करना मत भूलना। तब तक के लिए बाय बाय।